दोस्तों, मैंने किसी एक नए वर्डप्रेस यूजर ने पूछा है कि हमारी वर्डप्रेस पर साइट है जो हमने अभी भी बनाई है, लेकिन गूगल में इंडेक्स नहीं हो रही, तो आखिर क्या प्रॉब्लम है, क्या वजह हो सकती है जिसकी वजह से site index नहीं हो रही। अब ये ब्लॉग हो सकता है, वेबसाइट हो सकती है। तो आज की इस वीडियो में हम कुछ कॉमन इशू बताएंगे, कुछ एरर बताएंगे जो आप करते हैं या आ जाती है या गलतियां आप कर देते हैं जिसकी वजह से कोई भी सर्च इंजन पर site index नहीं हो पाती है, है ना। तो वो कौन-कौन सी वजह हैं, कहाँ आप गलती कर रहे हैं, कौन-कौन सी मिस्टेक हैं, तो जानने के लिए इस वीडियो को कंटिन्यू शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं basiccomputerhindi। पहला है दोस्तों Search Engine Visibility। दोस्तों अगर आपने वर्डप्रेस पोस्ट के अंदर Search Engine Visibility को डिसेबल कर दिया है तो यहाँ पर आपकी site index नहीं होगी, ध्यान रखना, ठीक है। आप कोई भी डोमेन नेम डालेंगे इंडेक्स नहीं होगी। जैसे कि मैं यहाँ पर डाल देता हूँ moneytech dot com and Google में जाते हैं और यहाँ टाइप करते हैं, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर moneytech dot com website index नहीं हो रही। क्यों नहीं हो रही? क्योंकि मैंने इसका Search Engine Visibility को डिसेबल कर दिया है। इसका मतलब ये होता है कि आपने अपनी साइट को गूगल बोर्ड से कह सकते हैं अदर बोर्ड्स क्रॉलर को मना कर दिया कि इस साइट को इंडेक्स नहीं करें, है ना। तो वो सेटिंग कहाँ मिलेगी मैं आपको बता देता हूँ, जो गलती से लोग बार डिसेबल कर देते हैं वो है दोस्तों यहाँ पर सेटिंग में जाएंगे ना, रीडिंग में जाएंगे आप और यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर Search Engine Visibility, तो मैंने इसको यहाँ पर डिसेबल कर दिया। ये क्यों किया दोस्तों? क्योंकि जो मैं इस साइट बता रहा हूँ, इस पर काम कर रहा हूँ, आपको सिखा रहा हूँ, ये केवल सिखाने के उद्देश्य से बनाई है। इसमें हमने कॉपी पेस्ट किया है कंटेंट को, इसलिए मैंने Search Engine Visibility को डिसेबल कर दिया है। गूगल अब इस साइट को कभी इंडेक्स नहीं करेगा क्योंकि मैंने बोट स्क्रॉलर को डिसेबल कर दिया कि इस साइट पर आप नहीं आए, हमारी इस साइट की कोई भी पोस्ट या साइट को इंडेक्स नहीं करे, है ना। तो आप अपनी साइट का ये चेक कर लीजिए कि यहाँ आपने डिसेबल तो नहीं कर दिया, अगर कर दिया है तो इसको हटा दीजिए, है ना। तो हमने इस साइट में कर दिया है, देखिए और साइट में हमारा नहीं है ये डिसेबल। जैसे कि हम जाते हैं यहाँ पर सेटिंग में, रीडिंग में जाते हैं तो ये जो साइट है ये इंडेक्स हो रही है। दे देखिए Search Engine Visibility यहाँ पर डिसेबल नहीं है। देखिए यहाँ हम सर्च करेंगे टू हिंदी डॉट इन, तो देखिए यहाँ पर ये साइट आ रही है, है ना। तो ये आप चेक कर लीजिए, इसकी वजह से आपकी साइट या ब्लॉग पोस्ट कोई भी इंडेक्स नहीं होगा गूगल के अंदर, ठीक है। तो ये भी कारण है। नेक्स्ट दोस्तों Manual Action। Manual Action आखिर क्या होता है और ये कहाँ मिलता है ये फंक्शन? दोस्तों Manual Action होता है कि आपकी साइट पर गूगल द्वारा या अदर सर्च इंजन द्वारा Manual Action लिया जाता है। तो मैंने यहाँ पर गूगल का देखा है, अदर सर्च इंजन का, नहीं देखा है। तो Manual Action में दोस्तों अगर आप साइट के अंदर कुछ स्पैम कर रहे हो, कुछ ऐसी एक्टिविटी कर रहे हो जो गूगल की पॉलिसी गाइडलाइंस के खिलाफ है, गूगल नहीं चाहता कि आप अपनी ब्लॉग वेबसाइट में इन तरीकों की एक्टिविटी करें, अगर आपने फिर भी किया है तो इस वजह से भी आपकी साइट पर Manual Action लिया जा सकता है। Manual Action पर दोस्तों हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, ये होता है Manual Action. अगर दोस्तों यहाँ पर रेड कलर का आ रहा है, कुछ इश्यू आ रहा है, तो समझो आपकी साइट पर Manual Action लिया गया है, आपने कुछ स्पैम किया है, कुछ लोगों को भ्रमित किया है, साइट पे ऐसा कंटेंट डाल रहे हैं जो गूगल की जो नियम पॉलिसी है उसके बिल्कुल नहीं आता है, तब आपकी साइट पर Manual Action लिया जाता है। Manual Action टेम्परेरी भी हो सकता है, परमानेंट भी हो सकता है, है ना। चलिए Manual Action की मैं यहाँ पर एक इमेज दिखाई देता हूँ आपको। Manual Action Search Console, ये होता है Manual Action. Manual Action ये है। अगर दोस्तों आपकी साइट पर Manual Action आ गया है तो ध्यान रखना कि आपकी साइट या पोस्ट या कोई भी कंटेंट इंडेक्स नहीं होने वाला है। ये Manual Action गूगल के नियम पॉलिसी के खिलाफ करने वाली साइट पर लगाया जाता है गूगल के द्वारा, है ना। तो अगर नहीं हो रही है आपकी site index या इशू आ रहे हैं तो एक बार Manual Action Function को आप चेक कर लीजिए, कहीं यहाँ पर रेड तो नहीं आ रहा, कोई इशू तो नहीं आ रहा। अगर इशू नहीं है तो यहाँ पर टिक मार्क है, ग्रीन आ रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कुछ और इशू हो सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर हम बता देते हैं Sitemap Error. दोस्तों अगर आपने अपनी वेबसाइट के साइट मैप नहीं बनाए तो इंडेक्स नहीं होगी साइट, ये ध्यान रखना। गूगल में शो नहीं होगी, साइट भी नहीं होगी, पोस्ट भी नहीं होगी, पेजेस भी नहीं होंगे, वेब स्टोरी भी नहीं होगी, कोई भी कंटेंट यहाँ पर इंडेक्स नहीं होगा। अब दोस्तों साइट मैप क्या होते हैं? साइट मैप एक ऐसी फाइल होती है जो गूगल के पास होती है। उस फाइल के अंदर आपकी साइट का कंटेंट जैसे कि image, video, song, text, other file, ये सब चीज़ें होती हैं। इसकी कॉपी होती है तभी गूगल उसको पढ़ पाता है आपकी साइट को, और, और उस फाइल के द्वारा ये पता लगता है कि साइट कब अपडेट हो रही है, किस तरह का कंटेंट है, डुप्लीकेट कंटेंट है नहीं है, किस तरह का अच्छा कंटेंट डाल रहे हैं, यूजर फ्रेंडली कंटेंट है कि नहीं। अगर ये, अगर आपने साइट मैप नहीं बनाया तो यहाँ पर आपकी वेबसाइट पर इंडेक्स नहीं होगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप साइट मैप कैसे चेक करेंगे? तो साइट मैप चेक करने के लिए दोस्तों आप यहाँ पर आएंगे, सॉरी Google Search Console में, यहाँ पर मिलेगा साइट मैप, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए साइट मैप हमारे हैं, तो सिंपल से हम इस पर क्लिक करते हैं। तो देखिए दोस्तों नीचे यहाँ पर पेज साइट मैप हमारे बने हैं, पोस्ट साइट मैप बनाए हैं, वेब हिस्ट्री बनी है। यहाँ पे आप चेक कर लीजिए, अगर साइट मैप बने हुए हैं तो समझो आपकी साइट या ब्लॉग इंडेक्स हो रहे हैं, कोई इशू नहीं, कुछ और इशू हो सकता है, है ना। ये प्रॉब्लम भी हो सकती है साइट मैप की। अगर नहीं बने तो हम कैसे बनाएंगे, उसके लिए मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। रैंक मैथ के अंदर मैं रैंक मैथ प्लगइन यूज़ कर रहा हूँ, आप यूज़ के अंदर भी देख सकते हैं। अगर आपने साइट मैप डिसेबल किए हैं तो इस तरह की प्रॉब्लम आ सकती है। तो हम रैंक मैथ पे जाते हैं, यहाँ पर साइट मैप सेटिंग आ गई, हम इस पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर है H T M L site map, हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर साइट मैप को आपको इनेबल कर देना है, ठीक है। इनेबल करने के बाद दोस्तों अब आप चेक करेंगे कि साइट मैप हो रहे हैं, साइट मैप बन रहे हैं कि नहीं बन रहे हैं। तो सेटिंग जनरल में जाएंगे और यहाँ पर करेंगे साइट मैप। साइट मैप करने के बाद आपके कंटेंट के जो भी साइट मैप होंगे यहाँ शो हो जाएंगे, जैसे कि रैंक पैथ पे ही है। अब पोस्ट के साइट मैप देखना है, सिंपल सा पोस्ट पर क्लिक करेंगे तो पोस्ट के आपके साइट मैप आ जाएंगे। आपने जितनी पोस्ट लिखी है उसका पूरा फिगर आया कि 65 URL है, ठीक है। एक दो छोड़ देगा क्योंकि वो अपडेट नहीं कर पाता तुरंत, दो तीन को ये ड्रॉप करता है। तो 65 यहाँ पर URL आ रहे हैं। आपने पेजेस कितने बनाए हैं तो पेजेस के भी साइट मैप आ जाएंगे। अगर आपने डिलीट करें तो उसको भी ये काउंट करके चलेगा, ध्यान रखना है। फिर यहाँ पर हम बता दें कि वेब हिस्ट्री आपने बनाई है तो उसके साइट मैप क्या है तो वो भी आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अगर दोस्तों आपने अपनी साइट के अंदर कैटेगरी या कह सकते हैं टैग को आपने Search Engine में क्रॉल करा रहे हैं, इंडेक्स करा रहे हैं, तो वो उसके भी साइट मैप यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो आप उसको डिसेबल रखिए। अगर ऐसा करते हैं तो शायद मेरा मानना है कि Duplicate Content का इशू आ सकता है। तो मैं तीन ही यहाँ साइट में बनाता हूँ, पेज, पोस्ट और वेब हिस्ट्री के, क्योंकि मुझे इनको ही इंडेक्स कराना है गूगल के अंदर। तो एक बार चेक कर लीजिए, अगर पर्टिकुलर पोस्ट, पेज या वेब हिस्ट्री में वेब हिस्ट्री के साइट में नहीं बनना है तो उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है, रैंक पैथ के अंदर आ जाना है। तो यहाँ पर पोस्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पोस्ट को आप इनेबल कर दीजिए, include site map, include H T M L, तो ये इनेबल कर देंगे, पोस्ट के साइट मैप बनने लगेंगे। पेजेस के आपको चेक करना है, पेजेस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पेजेस के भी आने लगेंगे और यहाँ से चेक कर सकते हैं। वेब हिस्ट्री करना है तो वेब हिस्ट्री के भी आप देख सकते हैं स्टोरी पर क्लिक करके। अगर पर्टिकुलर कोई फंक्शन डिसेबल है स्टोरी, पेजेस या पोस्ट का, तो समझ जाइए कि आपने उसको डिसेबल किया है साइट में ना बनने से। आप नहीं चाहते कि इस पर्टिकुलर चीज़ का साइट मैप बने और इंडेक्स हो। अगर आपको कैटेगरी का देखना है, कैटेगरी पे जाएंगे तो देखिए यहाँ पर मैंने कैटेगरी पर डिसेबल कर दिया है, टैग का भी मैंने यहाँ पर डिसेबल कर दिया है, है ना। तो, तो यहाँ पर साइट मैप की वजह से भी बहुत बड़ा इशू आ जाता है और पोस्ट और आपकी साइट या ब्लॉग इंडेक्स नहीं होता और पोस्ट भी या पेजेस भी या स्टोरी भी इंडेक्स नहीं होती, क्योंकि उसका साइट मैप आपने गूगल को दिया ही नहीं है, है ना। चलिए नेक्स्ट पे बात करते हैं दोस्तों। फिर है यहाँ पर Duplicate Content Issue. अगर आपने डुप्लीकेट कंटेंट बनाया है, आपने डाल दिया और आपको लग रहा है कि गूगल को पता नहीं है, आपने क्या किया है, एक आर्टिकल बनाया है जिसमें दो लाइन कहीं और साइट से, दो लाइन कहीं और साइट से, फिर अपना कंटेंट डाल दिया, फिर दो लाइन कहीं से और पूरा आर्टिकल बना दिया हज़ार वर्ड का, तो ये डुप्लीकेट कंटेंट है। गूगल इसको चुटकियों में पता लगा सकता है कि आपने कहाँ कहाँ से किस किस सोर्स से कंटेंट को कॉपी किया है और अपने ब्लॉग पर डाला है। तो इस वजह से आपका ब्लॉग इंडेक्स नहीं होगा, क्योंकि ये पॉलिसी के विरुद्ध है गूगल के। गूगल नहीं चाहता कि किसी भी साइट का कंटेंट आप अपना डाला, आप अपनी साइट में डालें और मैं उसको इंडेक्स करूं, नहीं हो सकता ये, है ना। तो इसकी वजह से आपकी और भी पोस्ट प्रभावित होंगी, पूरा ब्लॉग प्रभावित होगा, कोई भी ब्लॉग पोस्ट इंडेक्स नहीं होगी, पूरी site index नहीं होगी, है ना। और इसकी वजह से एक Manual Action भी लिया जा सकता है साइट के अंदर, है ना। तो ध्यान रखें आपको डुप्लीकेट कंटेंट पर काम नहीं करना। अगर आप नहीं लिख पा रहे एक दिन में, आप दस दिन में लिखिए, पाँच दिन में लिखिए, लेकिन जेन्युइन कंटेंट लिखिए, है ना। अगर आप ऐसा करेंगे तो कभी भी सक्सेस नहीं हो पाएंगे ब्लॉगिंग के अंदर, है ना। तो ध्यान रखें कि डुप्लीकेट कंटेंट बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अगर आप सोच रहे हैं कि दो दो लाइन इधर उधर से करके कुछ अपना कंटेंट, फिर दो दो उधर लाइन से करके फिर अपना कंटेंट, या कह सकते हैं ट्रांसलेट करके मैं डाल दूं, तो ये डुप्लीकेट कंटेंट के अंतर्गत ही आता है। आप ट्रांसलेट करके भी नहीं डाल सकते, है ना। तो विशेष ध्यान रखें कि आपको डुप्लीकेट कंटेंट से बचना है। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो आपकी site index नहीं होगी और आपकी पोस्ट पेज और भी कंटेंट वो भी इंडेक्स नहीं होगा। फिर नेक्स्ट है दोस्तों SEO problem. दोस्तों क्या होता है कि आप अपनी साइट के अंदर टाइटल, मेटा डिस्क्रिप्शन ये सब ठीक से नहीं डालते, वेबसाइट का एसईओ ठीक से नहीं करते, कोई भी अच्छा सा SEO प्लगइन को मैनेज नहीं करते, तो इस वजह से भी site index होने में प्रॉब्लम आती है, कुछ देरी कुछ लेट हो जाता है। तो आप SEO प्लगइन यूज़ करेंगे तो SEO प्लगइन क्या करता है, ऑटोमेटिकली फंक्शन इनेबल कर देता है और साइट को कैसे भी करके इंडेक्स करा देता है, है ना। अगर आपने कुछ गड़बड़ी की है, कुछ चीज़ें इनेबल नहीं की, या कह सकते हैं SEO ठीक से नहीं किया, टाइटल डिस्क्रिप्शन नहीं डाला है, साइट का मेटा टाइटल मेटा डिस्क्रिप्शन वगैरह नहीं डाला है, बहुत सी एररें आ रही हैं, तो आप साइट का SEO कीजिए, SEO पर ध्यान दीजिए कहाँ गड़बड़ी हुई है और SEO को प्रॉपर कीजिए। तो इस वजह से भी आपकी site index नहीं हो पाती कभी-कभी, है ना। तो कुछ गलतियाँ हो जाती है SEO में भी, कुछ आप मिस्टेक कर देते हैं, कुछ भूल हो जाती है, तो उसको भी आप चेक कीजिए कि कहाँ गलती है और क्यों इंडेक्स नहीं हो रही, ठीक है। तो ये है कॉमन इशू जिनकी वजह से आपकी site index नहीं होती Google search console other search engine में। तो आप इन एररों को, इन चीज़ों को देख लेंगे, फिक्स कर लेंगे, इन बातों को ध्यान में रख लेंगे, आपकी site index होने लगेगी। I hope आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगा दोस्तों। इसी तरह की और हेल्पफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। Friend, thanks and bye bye.